Hi my dear student, welcome you all in my YouTube channel Magnetic Tutorial. तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 10th NCERT, जो कि लाइफ प्रोसेस चैप्टर का हम लोग कवर कर रहे हैं। तो चार पार्ट मैंने कंप्लीट कर दिया है, आप चारों पार्ट का वीडियो जाके इजीली वे से देख सकते हैं। मैंने लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करके पूरे NCERT को चार पार्ट में अभी तक पढ़ाया है। अब हम लोग को ये पांचवा पार्ट होगा जो हम लोग आज स्टार्ट करने वाले हैं। RESPIRATION का इंट्रो वगैरह जो भी चीज़ था मैंने फर्स्ट पार्ट में कवर कर लिया है, ये भी सारा पॉइंट कवर कर दिया है। बट मैं यहाँ पे फिर से एक बार छोटा सा रिकैप को लेते हुए आगे की तरफ बढ़ता हूँ। ये चैप्टर लाइफ प्रोसेस थोड़ा बड़ा है, मैं यहाँ पे लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करके अच्छे से पूरे सभी चीज़ को, जो एक्स्ट्रा चीज़ है उनको भी मैं यहाँ पे इंक्लूड करते हुए आप सभी को बता रहा हूँ। इसलिए हो सकता है कि ये जो लाइफ प्रोसेस चैप्टर है ये आठ या दस पार्ट में बने मे बी, ठीक है। तो ये पांचवा पार्ट है जो हम लोग अभी स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये मैंने कल यहाँ तक पढ़ा दिया था, जो कि एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में यहाँ पे बताया जा रहा है कि ईस्ट में जो होता है प्रोसेस सबको पता है। अभी तक जो हम लोग पढ़ रहे थे कि breakdown of glucose in various pathway, एक आपका एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, एक था आपका लैक ऑफ ऑक्सीजन और एक था आपका प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। तो पहला चीज तो यहाँ पे कॉमन है कि glucose जो है वो टूटता था किसमें, पाइरुवेट में। और ये कहाँ होता था प्रोसेस स्टूडेंट, ये होता था साइटोप्लाज्म के अंदर। यहाँ पे कुछ एनर्जी भी निकलते थे, ठीक है। glucose सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल्स का है और पाइरुवेट थ्री कार्बन मॉलिक्यूल्स का है। तो ये दो चीज को आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगर फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ से तीन प्रोसेस और आपका बढ़ जाता है। तो तीन प्रोसेस यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो पहला आपको देखने के लिए मिलेगा कि एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन जो ईस्ट में होता है, यूनिसेलुलर ईस्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, तो glucose गया पाइरुवेट में, पाइरुवेट फिर चेंज हो गया यहाँ पे इथेनॉल में और कार्बन डाइऑक्साइड में और एनर्जी में। इथेनॉल मेनली किसको बोलते हैं स्टूडेंट, कल ही बताए थे हम C two H five O H को, और कार्बन डाइऑक्साइड बोलते हैं सी ओ टू को, और इसके साथ एनर्जी यहाँ पे आपका निकल रहा है। ये हो गया आपका एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में। तो बहुत स्टूडेंट को पता भी होगा, कल मैंने बताया था, वो जो वीडियो देखे हैं कि एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में अगर glucose का ब्रेकडाउन हुआ, मतलब कि ग्लाइकोलाइसिस अगर यहाँ पे हो रहा है अगर, तो ऐसे प्रोसेस को हम लोग किस तरह का RESPIRATION देंगे, क्या इसका नाम देंगे, तो इसका नाम होगा those respiration which occurs in the absence of oxygen, that's respiration are called as anaerobic respiration. क्या नाम देंगे स्टूडेंट हम लोग, Anaerobic, A N A E R O B I C, anaerobic respiration. इसको शॉर्टकट में लिख देते हैं, इसको आप लोग याद रखेंगे। फिर अगर नेक्स्ट पार्ट की तरफ अगर हम लोग बढ़ते हैं तो नेक्स्ट पार्ट में आपको देखने के लिए मिलेगा कि लैक ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है, इसमें लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन हुआ और एनर्जी बना। फिर एक और पार्ट आता है कि प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, जस्ट ऊपर का इसका वाइस वर्सा, जो एनारोबिक जो हम लोग यहाँ पे देखें इसका वाइस वर्सा, यहाँ बनता है आपका CO2 plus H2O plus energy. ये दोनों चीज याद रखने का चीज है। ऐसे RESPIRATION को क्या बोलेंगे? Aerobic respiration, A E R O B I C respiration. इस चीज को आप लोग याद रखिएगा। दो चीज हम लोगों ने यहाँ तक पढ़ लिया, तो आप सभी को इतना समझ में आ गया। मैंने रिकैप कर दिया यहाँ पे ब्रेकडाउन जो होगा glucose का, वो पाथ कौन कौन सा pathway को फॉलो करता है, तो तीन pathway हम लोगों ने यहाँ तक देख लिया। तो थोड़ा इसको इरेज कर देते हैं, फिर बढ़ते हैं हम लोग आगे के तरफ, ठीक है स्टूडेंट। चलिए तो फिर अगर आगे यहाँ पे अगर आप बढ़ते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है NCERT के हिसाब से, NCERT सभी बच्चे अपने पास रखेंगे ताकि उनको बेटर अंडरस्टैंड हो पाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि द एनर्जी रिलीज्ड, जो एनर्जी रिलीज होता है during cellular respiration, cellular respiration के दौरान is immediately used to synthesize a molecule called ATP। वो ATP मॉलिक्यूल को बनाने के लिए वो एनर्जी यूज हो जाता है, ठीक है, which is used to fuel all other activity in the cell, जो कि फिर से किस चीज का फ्यूल बनता है, मतलब यहाँ पे बोल सकते हैं और भी जो भी एक्टिविटी होते हैं सेल में, उन सभी सेल को जो एनर्जी चाहिए होता है वो इस ATP मॉलिक्यूल से प्राप्त करते हैं। इतना समझ में आ गया। आगे अगर देखें, in this process, in this processes sorry, ATP is broken down giving rise to a fix amount of energy. यहाँ पे ध्यान देंगे कि ATP टूटता भी है, टूट के एनर्जी देता है। ATP is broken down giving rise to fix amount of energy. वो फिक्स अमाउंट ऑफ एनर्जी क्या है, आपको यहाँ नीचे More to know नो में देखने के लिए यहाँ पे मिलेगा, अभी हम बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ फिर देखेंगे which can be derive the endothermic reaction taking place in the cell. Endothermic और एक्सोथर्मिक दो चीज यहाँ पे पढ़ने के लिए मिलता है, जो कि आपको केमिस्ट्री में आगे भी मिलेगा सीनियर क्लास में। इंडो का मतलब होता है अंदर के तरफ, ठीक है, और थर्मिक का मतलब होता है हीट। हीट अंदर के तरफ यहाँ पे एब्जॉर्ब हो तो ऐसे को बोलते हैं इंडोथर्मिक। एक्सो का मतलब आउटसाइड में और थर्मिक का मतलब हीट। बाहर की तरफ अगर रिलीज हो तो उसको बोलेंगे एक्सोथर्मिक। दोनों बात समझ में आ गया। अगर एब्जॉर्ब हो हीट तो इंडोथर्मिक, अगर रिलीज हो हीट तो एक्सोथर्मिक।
फिर अगर हम लोग आगे यहाँ पर चर्चा करें ATP के बारे में, कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं, तो आप सभी को पता है ATP वाला हम लोगों ने पहले भी पढ़ा है, जहाँ पे हम लोग रिएक्शन वगैरह पढ़ रहे थे, ब्लैकमैन रिएक्शन, उसके पहले भी हम लोग पढ़े, तो वहां पे हम लोग इन सभी चीज को देखे थे। एसिमिलेटरी पावर जहाँ पे हम लोग पढ़ रहे थे वो वाला पार्ट में देखे थे कि ADP कैसे इनऑर्गेनिक फॉस्फेट का सहारा लेके ATP बन जाता है। इस चीज को आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। फिर अगर आगे देखते हैं, यहाँ से लिखा हुआ ATP के बारे में कि ATP is the energy currency for most cellular processes. ATP क्या है? एनर्जी करेंसी है ज्यादातर सेलुलर प्रोसेस के लिए, इस चीज को याद में रखिएगा, ठीक है। तो ATP को एनर्जी करेंसी बोलते हैं, ATP को और भी चीज बोलते हैं, जैसे एनर्जी कैरियर भी हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो इस चीज को आप लोग ध्यान में रखिएगा कि एनर्जी कैरियर भी बोलते हैं और ATP को एनर्जी करेंसी भी बोलते हैं, या फिर energy currency of the cell भी बोलते हैं, ठीक है। The energy release during the process of respiration is used to make ATP molecules from ADP and inorganic phosphate. ये कैसे बनता है, यहाँ पे लिखा हुआ है, जो एनर्जी रिलीज होता है during the process of respiration के दौरान, ठीक है, वो यूज हो जाता है ATP मॉलिक्यूल को फ्रॉम ADP, ADP और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट का सहारा लेके क्या होता है, यहाँ पे यूज होके ये रिएक्शन आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं दिखा देता हूं आपको कि ADP इनऑर्गेनिक फॉस्फेट का यहाँ पे सहारा लिया, सिंपली यहाँ पे P लिखा हुआ, आप यहाँ पे ऐसे करके इसको लिख सकते हैं, ADP प्लस PI होता है, ठीक है, IP नहीं लिखेंगे, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को PI ही हम लोग लिखते हैं। तो ये यहाँ पे एनर्जी का सहारा लेगा, अभी जस्ट हम लोग देखें जो RESPIRATION के दौरान एनर्जी निकल रहा है, इससे बन जाता है क्या, ATP. ADP और ATP में क्या अंतर है? ADP को बोलते हैं डाइफॉस्फेट, Adenosine diphosphate, मतलब दो फॉस्फेट ग्रुप है और यहाँ तीन फॉस्फेट ग्रुप है, इस चीज को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये हो गया आपका। आगे यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा ये क्या है, आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं endothermic process in the cell then use this ATP to derive the reaction. और भी जो रिएक्शन होते हैं उनके बारे में यहाँ पे बोला जा रहा है कि इंडोथर्मिक जो प्रोसेस यहाँ पे सेल के अंदर हो रहा है, देन यूज दिस ATP, इसी ATP को यूज करके रिएक्शन को प्रोसीड करते हैं। व्हेन द टर्मिनल फॉस्फेट, बाहर जो फॉस्फेट लिंक होता है ATP से, ATP जो बात करते हैं यहाँ पे तीन फॉस्फेट होता है, तो दो फॉस्फेट अंदर की तरफ और एक फॉस्फेट बाहर की तरफ, जो कि आपको सीनियर क्लास में अच्छे से बताया जाएगा, ठीक है। तो बाहरी वाला जो फॉस्फेट होता है इज ब्रोकन यूजिंग वाटर, मतलब यहाँ पे वाटर के द्वारा ब्रोक हो, कोई भी चीज अगर टूट रहा है तो उसको बोलते हैं हाइड्रोलाइसिस। लाइसिस का मतलब होता है ब्रेक, यहाँ पे मैं लिख देता हूं हाइड्रोलाइसिस, ठीक है। हाइड्रो का मतलब क्या हो गया स्टूडेंट? वाटर, और लाइसिस का मतलब क्या हो गया स्टूडेंट? ब्रेक, ठीक है, टू ब्रेक बोल सकते हैं, ब्रेक डाउन भी बोल सकते हैं। तो वाटर के द्वारा ब्रेक डाउन होना, इसी को बोलते हैं हाइड्रोलाइसिस। ये चीज याद रहेगा आप लोग को। तो यहाँ पे जो एनर्जी निकलता है वो फिक्स एनर्जी है, जो कि 30.5 किलो जूल पर मोल होता है, इज रिलीज। तो आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन यहाँ पे हम छोड़ देते हैं कि अगर यहाँ पे तो जूल में दिया हुआ है, किलो जूल में, अगर इसको कैलोरी में चेंज करना हो, how to change joule into calorie, यहाँ पे क्वेश्चन अगर लिखें how to change joule into calorie, तो ये क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत आसान है, आप लोग जूनियर क्लास में भी पढ़े होंगे। एक फिक्स वैल्यू होता है, वो वैल्यू भी आप बता देंगे तो आपको इजीली से उसका आंसर मिल जाएगा। किलो जूल यहाँ पे बोल रहा, बट मैं आपको जूल से कैलोरी में चेंज करने का बात बोल रहा हूँ। किलो जूल का मतलब थाउजेंड जूल बराबर वन किलो जूल होता है, ठीक है। ये एसआई यूनिट है यहाँ पे जो लिखा हुआ एनर्जी किलो जूल पर मोल, इसको भी ध्यान में रखिएगा। फिर आगे लिखा हुआ स्टूडेंट यहाँ पे कि think of how a battery can provide energy for many different kinds of uses. ऐसा बैटरी में भी होता है। बैटरी में क्या होता है, बैटरी में जो भी मतलब उसके अंदर जो भी एनर्जी होते हैं वो चेंज होते हैं अलग-अलग एनर्जी में, जैसे कि मैकेनिकल एनर्जी में, ठीक है, लाइट एनर्जी में, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। बट बैटरी के अंदर कौन सा एनर्जी होता है, वो होता है केमिकल एनर्जी। इसको ध्यान में रखिएगा, केमिकल एनर्जी। जब सर पढ़ाएंगे आपको सीनियर क्लास में या फिर जूनियर में भी थोड़ा बहुत आप लोग पढ़ेंगे कैथोड एनोड के बारे में, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइसिस आप लोग पढ़े होंगे तो वहां पे थोड़ा बहुत आप लोग को पता होगा। केमिकल एनर्जी ही चेंज होता है आपका मैकेनिकल में, लाइट एनर्जी में और इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, इतना को ध्यान में रखिएगा। सिमिलरली ATP can be used, मतलब सेम प्रोसेस जैसा बैटरी में यहाँ भी ATP भी यूज होता है सेल में for the contraction of muscle के लिए, प्रोटीन को बनाने के लिए, कंडक्शन ऑफ नर्वस इंपल्सेस या फिर मेनी अदर दूसरे एक्टिविटी में भी ये चीज होता है, ठीक है। यहाँ पे इंडोथर्मिक प्रोसेस के द्वारा जो हम लोग अभी समझ लिए, पूरे ATP को हम लोग ने यहाँ पे समझ लिया। एक और बड़ा पॉइंट यहाँ पे छूट रहा है स्टूडेंट, जिसको हम यहाँ पे लिखना चाहेंगे, उसको भी मैं यहाँ पे लिख ही देता हूँ, एक मिनट। तो यहाँ पे लिखें अगर आप लोग कि ATP को क्या-क्या बोल सकते हैं, तो तीन पॉइंट में स्टूडेंट हम लोग बोलते हैं energy, energy carrier of cell, energy currency of cell Energy currency of cell, और एक बोलेंगे यूनिवर्सल एनर्जी कैरियर, ये भी होगा क्योंकि शुरू में ही आप लोग पढ़े हैं यहाँ पे कि यूनिवर्सल एनर्जी कैरियर मैंने क्यों लिखा आपको पता होगा, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है ATP is energy currency for most cellular process. ज्यादातर सेलुलर प्रोसेस में लगभग मैं बोल दो तो ATP के रूप में ही एनर्जी का यूज होता है। समझ में आ गया इतना सबको? अब हम लोग बढ़ते हैं थोड़ा आगे के तरफ। चलो यहाँ पे देखेंगे स्टूडेंट लिखा हुआ है, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, ये जो हम लोग पॉइंट पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। Since the aerobic respiration pathway depends on oxygen, आप सभी को पता है कि एरोबिक RESPIRATION किसको बोलते हैं, जो ऑक्सीजन पे डिपेंडेंट होते हैं उसी को बोलते हैं एरोबिक RESPIRATION. अब जो बच्चे अभी आधा से वीडियो देख रहे होंगे वो बोल रहे होंगे कि सर तो बताए ही नहीं, तो मैंने यहीं पे बताया था, मैंने सभी पॉइंट्स को इरेज कर दिया है, ठीक है। आप वीडियो को पीछे करके भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे एरोबिक RESPIRATION वो हो गया जिसमें ऑक्सीजन यूज होता है। एरोबिक ऑर्गेनिज्म, जो एरोबिक रिएक्शन जिसमें मतलब एरोबिक RESPIRATION जिस ऑर्गेनिज्म में होता है उनको बोलेंगे एरोबिक ऑर्गेनिज्म। तो जो aerobic organism need to ensure that there is sufficient intake of oxygen, we have seen that plants exchange gases through stomata. Plant को भी आप लोग देखे होंगे, मतलब सुने होंगे, ऐसा देखे तो नहीं होंगे कि वो एक्सचेंज करते हैं गैस को, वो भी रिस्पायर करते हैं सेम हम लोग के जैसा। जैसे यहाँ पे हम लोग पढ़े हैं कि एरोबिक RESPIRATION pathway क्या किसी पे डिपेंड होता है, ऑक्सीजन पे, ठीक है, जो डिपेंड करता है ऑक्सीजन पे। Aerobic organism need to ensure that there is sufficient, sufficient मात्रा में होना चाहिए, ये भी हम लोगों ने जान लिया। अब आगे लिखा हुआ है we have seen that plant exchange. हम लोग मतलब ऐसा बोला जा रहा है कि हम लोग पढ़े होंगे, कहीं बुक में सर भी पढ़ाए होंगे कि डिफ्यूजन यहाँ पे जो प्रोसेस होता है उसके through exchange of gases through stomata होता है, ठीक है, ये भी पढ़े होंगे। And the large intercellular spaces ensure that all cells are in the contact with air. सभी सेल यहाँ पे जो भी सेल सेल के बीच में स्पेस जो होते हैं या, या इंश्योर करता है, श्योरिटी बताता है ये एयर के साथ कांटेक्ट, तभी तो इजीली वे से डिफ्यूजन हो पा रहा है, गैस का एक्सचेंज हो पा रहा है, जो कि हम लोगों में ना नहीं देखने के लिए मिलता है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड मतलब डिफ्यूजन हम लोग में नहीं देखने के लिए मिलता, इस चीज को मैंने बताया। Carbon dioxide and oxygen are exchange by diffusion here. देखो लिखा हुआ भी है कि प्लांट में डिफ्यूजन के थ्रू यहाँ पे इजीली वे से क्या हो रहा है, ये ऑक्सीजन और CO2 का एक्सचेंज हो रहा है। बट हम लोग में अगर कोई बोले तो क्या होगा, कभी नहीं हो सकता है, पॉसिबल ही नहीं है। बात समझ में आ रही है?
They can go into, फिर आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है, they can go into cells और away from, away from them and out into the air. ये सेल में जाते हैं मतलब इन, फिर आउट भी होते हैं, मतलब यहाँ पे एक्सचेंजिंग हो रहा है। The direction of diffusion depends upon the environmental condition and the requirement of the plant. यहाँ पे बताया जा रहा है कि डिफ्यूजन का जो डायरेक्शन होगा वो बाहर की तरफ आने का होगा या अंदर की तरफ, ये तो प्लांट के नीड पे ना बताएगा कि प्लांट का नीड क्या है उसके हिसाब से डिफ्यूजन होगा। क्योंकि आपको पता है डिफ्यूजन क्या है, आप लोगों ने पढ़ा है किस क्लास में, क्लास नाइन्थ में ही क्या पढ़ा है कि diffusion is a process where the, where the substance नहीं लिखेंगे हम लोग, यहाँ पे पार्टिकल सिंपली बोल सकते हैं या फिर कोई भी चीज को बोल सकते हैं, मेनली गैस ही होता है। Where the gases moves from higher concentration, ठीक है, शॉर्टकट में लिख रहे हैं, टू लोअर कंसंट्रेशन, ठीक है, जहां पे गैसेस का मूवमेंट होगा हायर टू लोअर कंसंट्रेशन में, इसी को बोलेंगे डिफ्यूजन। जैसे कि परफ्यूम लगाता है कोई तो अगर बगल वाले रूम में भी रहते हैं या अगल बगल से गुजरते हैं तो पता चल जाता है। तो परफ्यूम जहां पे लगाएगा वहां पे हायर अमाउंट ऑफ मॉलिक्यूल्स आ रहा है। मान लेते हैं जैसे सिंपली एग्जांपल अगर समझे कि एक रूम है, एक पर्सन यहाँ पे ए है, एक पर्सन यहाँ पे बी है, है कि नहीं? तो ए वाला क्या करता है, परफ्यूम लगा लेता है बॉडी में, देखो इतना सारा, मान लो इतना ड्रॉपलेट परफ्यूम लगा दिया, और यहाँ पे हो गया हाई और इधर तो हो गया लो, इधर तो है ही नहीं। तो ये क्या करेगा, हाई से लो के तरफ फ्लो करना स्टार्ट करेगा, चारों तरफ लो है, कहीं नहीं है। तो तुरंत इस पर्सन को पता चल जाएगा कि सामने वाला परफ्यूम लगाया है। बात समझ में आ रहा है? इसी चीज को बोलते हैं डिफ्यूजन, सिंपल भाषा में। ये एग्जाम्पल के तहत मैंने बता दिया, ठीक है। ऐसे ही ऑस्मोसिस भी आप लोगों को पढ़े होंगे, तो ऑस्मोसिस अभी तक इसमें आया नहीं है, जब आएगा तो वो भी आप लोगों को बताया जाएगा। तो ये चीज आप लोग देख लिए। अब फिर अगर आगे बढ़े, आगे फिर आपको देखने के लिए मिलेगा यहाँ पे बहुत सारा चीज, देखते हैं फिर आगे इसमें और क्या है। चलिए, तो यहाँ लिखा हुआ है एट नाइट, रात के वक्त, they where there is no photosynthesis occurring. देखो रात को तो फोटोसिंथेसिस होता नहीं है, नहीं ना होता है। और फोटोसिंथेसिस में आपको पता है कि CO2, वाटर और मेनली सनलाइट, सन का यूज होता है, तभी glucose बनेगा, बनेगा कि नहीं, glucose बनेगा, O2 बनेगा और H2O भी निकलता है। ये इतना पता है फोटोसिंथेसिस के लिए। बट यहाँ पे तो रात की बात की जा रही है, तो रात को फोटोसिंथेसिस होता ही नहीं है। तो CO2 एलिमिनेशन एलिमिनेशन को सिंपली समझेंगे आप लोग केमिस्ट्री में, टेंथ क्लास में एलिमिनेशन रिएक्शन भी पढ़ेंगे या पढ़ चुके होंगे, ठीक है। तो एलिमिनेट का मतलब होता है एलिमिनेट कर देना। जैसे हम लोग सुनते हैं कि जहाँ कहीं क्रिकेट हुआ या फिर कोई भी गेम हुआ तो इस टीम ने उस टीम को एलिमिनेट कर दिया, ऐसा सुनते हैं कि नहीं, मतलब फाइनल तक नहीं पहुंचने दिया, ऐसा कुछ सुनते होंगे। तो एलिमिनेट का मतलब ऐसे ही समझो सिंपल भाषा में कि निकाल के फेंक दिया। चलो, तो CO2 elimination is the major exchange activity going on. CO2 का यहाँ पे एलिमिनेशन होगा रात के वक्त। क्यों भाई? क्योंकि CO2 use नहीं हो पा रहा है। अब बात को यहाँ पे समझो ध्यान से, मैं सभी चीज को समझाऊंगा लेकिन सभी आप ही को समझना होगा। मान लेते हैं सिंपल भाषा में एक पेड़ है, स्टोमाटा, कुछ भी समझ लो, इसको लीफ ही समझ लो, ठीक है। ऐसे ही हम सिंपल एक डायग्राम ऐसे बना दिए, ठीक है। इसके अंदर हो गया CO2 बहुत सारा, क्या हो गया प्लांट में, इसके अंदर CO2 का कंसंट्रेशन खूब ज्यादा हाई हो गया। अब ये है रात का समय, रात का समय है, है कि नहीं? तो यहाँ पे क्या होगा, जब CO2 का कंसंट्रेशन अंदर बहुत ज्यादा हो गया और ये CO2 use हो नहीं सकता है, क्योंकि CO2 plant में यूज कब होता है, जब दिन का समय हो, जब सनलाइट हो, तो वो फोटोसिंथेसिस में यूज करता है, बाकी CO2 का यहाँ पे कोई यूज नहीं है। तो यहाँ पे जब ज्यादा हो गया तो ज्यादा को क्या करेगा, बाहर करेगा कि नहीं, तो प्लांट बाहर करने लगता है CO2 को, मतलब हायर टू लोअर गैसेस का एक्सचेंज होता है। तो यही चीज तो अभी जस्ट हम लोग पढ़े यहाँ पे ऊपर कि इन्वायरमेंटल कंडीशन पे डिपेंड करेगा। तो इन्वायरमेंटल कंडीशन पे डिपेंड किया कि नहीं, रात दिन से मतलब हुआ कि नहीं, यहाँ पे हुआ एकदम। प्लांट्स के नीड पे डिपेंड किया कि नहीं, प्लांट्स का भी नीड नहीं है रात को, तो प्लांट्स क्या करेगा, निकाल कर लाएगा, चलो फेंक दिए सबको, जरूरी ही नहीं है भाई, तो क्यों यूज कर, जबरदस्ती थोड़ी ना है कि हम फोटोसिंथेसिस रात को ही करने लगे, ठीक है। तो ऐसा कुछ यहाँ पे प्रोसेस होता है। ये हो गया। आगे लिखा हुआ है कि CO2 elimination is the major activity रात का ड्यूरिंग द डे। अब देखो दिन की वक्त की बात की जा रही है, ठीक है। दिन के वक्त क्या होता है, CO2 generated during respiration is used up in the for photosynthesis. Respiration के दौरान प्लांट भी रिस्पायर करते हैं, सेम हम लोग जैसा, O2 लेते हैं, ठीक है, सॉरी गलत यहाँ पे कहाँ चला गया जी, एक मिनट, मिट भी नहीं रहा। चलो यहाँ पे बोला जा रहा है कि CO2 जो RESPIRATION के दौरान जनरेट होता है, चल भी नहीं रहा है, CO2 जो जनरेट हुआ वो यूज होता है कहाँ पे, यहाँ पे किसमें, आपका जो RESPIRATION जो प्रोसेस हुआ वहां पे CO2 यहाँ पे बना, तो RESPIRATION के बाद कहाँ यूज हो जाएगा आपका, फोटोसिंथेसिस में। मतलब एक तरह से देखो तो यहाँ पे दोनों में बहुत बेनिफिट है, दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, दिख रहा है कि नहीं।
आपको सबको समझ में आ रहा है? तो यही RESPIRATION के दौरान जो CO2 जो जनरेट हुआ, जैसे हम लोग में भी CO2 हम लोग एक्सहेल करते हैं, तो ऐसे ही जो ये CO2 exhale करने वाला होता है, अब ये प्लांट क्या करेगा, इसी CO2 को यूज कर लेगा फोटोसिंथेसिस में। याद रखना है इस चीज को, ठीक है। ऐसा नहीं कि CO2 बाहर से लाएगा बन के आने खुद से। तो ये बात समझ में आ रही है। फिर आगे देखते हैं फिर क्या होता है। लिखा हुआ है hence there is a no CO2 release. अब देखो, अब दिन के वक्त क्या हुआ, CO2 use होने लगा। दिन के वक्त CO2 का कंजप्शन मतलब बढ़ गया, कंजप्शन बढ़ा तो CO2 का यहाँ पे कमी होने लगेगा अंदर। तो जब कमी होगा तो बाहर जाएगा कि अंदर रहेगा, वहीं पे ना रहेगा, स्थिर रहेगा। भाई हम कम है तो क्यों बाहर जाए, जब ज्यादा होगा तब ना कि चलो भाई पांच ठो निकाल के फेंक दिए, दस ठो फेंक दिए। बट यहाँ पे तो खुद ही कम हो जा रहा है क्योंकि फोटोसिंथेसिस में यूज हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया। Instead of oxygen release in the major event at the this time, दिन के वक्त क्या होता है, ऑक्सीजन रिलीज होता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि बोला जाता है कि रात को क्या बोला जाता है भाई, कि रात को सोया नहीं जाता है, ठीक है। कहाँ पे, ट्री के नीचे। बहुत बच्चे जैसे ही हम बोले कि रात को सोया नहीं जाता तो बहुत बच्चे सोच रहे होंगे कि रात को सोया नहीं जाता सर क्या बोल रहे हैं, बट पूरा सुन लो कि सोया नहीं जाता है कहाँ पे, ट्री के नीचे। मान लो कि एक ट्री है, ठीक है, यहाँ पे मान लो, चलो भाई मान लिए एक ट्री ऐसे बना दिए सिंपल सा भाषा में, ठीक है, ऐसा कुछ ट्री का स्ट्रक्चर हो गया। यहाँ पे बहुत अच्छा एक ऐसा, इसको क्या बोलते हैं हिंदी में, चबूतरा बोलते हैं, ऐसा बना हुआ है, मंदिर उंदिर है, ठीक है, बगल में बना हुआ है। कुछ लोग क्या करते हैं, रात को खाना खा के आते हैं, टहलते टहलते मंदिर के पास यहीं सो गए और रात बीत गई, पता नहीं चला। तो ऐसा बहुत लोग का भी गुजर जाता है। बट यहाँ पे सोना नहीं चाहिए एट नाइट, मैं रात की बात कर रहा हूँ, याद रखना यहाँ पे आपको, ठीक है। क्यों भाई? क्योंकि रात को यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा ये जो प्लांट है ये CO2 को निकालता है, मोस्ट अमाउंट ऑफ, इस जो एरिया होगा यहाँ पे CO2 से भर जाएगा। बट आपको क्या चाहिए, ह्यूमन बीइंग को ऑक्सीजन चाहिए। तो जैसे ही यहाँ पे CO2 आने लगेगा तो यहाँ पे CO2 का जब मात्रा बढ़ने लगेगा, चारों तरफ CO2 CO2, oxygen यहाँ से भागने लगेगा। चलो भाई भागो भागो जल्दी भागो। तो ऑक्सीजन भाग गया तो CO2 ही ना सिर्फ बच गया। तो आदमी क्या CO2 use करेगा, उसको तो इनहेल करना, वो तो खुद CO2 छोड़ रहा है, वो भी यहाँ CO2 निकाल रहा है एक्सहेल करके, और यहाँ प्लांट भी CO2 दे रहा है, चलो भाई और CO2 और CO2। अब इंसान वहां पे क्या समझ में तो कुछ आएगा नहीं। बट एक बहुत बड़ा फैक्टर यहाँ पे नहीं हम बता रहे हैं कि ऐसा एकदम नहीं सोना चाहिए, एकदम इंसान मर ही जाएगा, कोमा में चल जाएगा, ऐसा नहीं। बट ऐसा बोला जाता है, आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं इस चीज को, फील कर सकते हैं कि ऐसा होता है। आप एक बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं, ये सब चीज आपको पता भी होगा, ठीक है।
कि रात के वक्त CO2 निकालता है। क्यों निकालता आपने देखा अभी, क्योंकि फोटोसिंथेसिस कहाँ कब होता है, दिन के वक्त होता है, रात को नहीं होता है, तो रात के वक्त CO2 भी यूज नहीं होगा। समझ में आ गया ये क्वेश्चन? ये एक आसान सा क्वेश्चन था, बहुत बच्चे को पता भी होगा, ठीक है। तो अब इसको यहाँ से इरेज कर देते हैं। अब बढ़ते हैं थोड़ा आगे की तरफ, देखते हैं और क्या-क्या इसमें पढ़ना है। यहां से देखते हैं student, animals have evolve different organs. Animals के पास अलग-अलग ऑर्गन्स होते हैं, ये याद रखना है। Uptake of oxygen from the environment, environment से ऑक्सीजन को लेना है, इसके लिए भगवान ने अलग-अलग ऑर्गन, ऑर्गन बना दिया ताकि कोई झगड़ा नहीं करे, ठीक है, सबका अलग-अलग है, ठीक है, from the environment and for getting rid of the carbon dioxide produces. मतलब ये भी इसमें ऐसा भी ऑर्गन है कि ऑक्सीजन लिया तो CO2 फिर दिया भी, ठीक है, तो ऑर्गन भगवान ने बना दिया। चलो, terrestrial animals can breathe oxygen in the atmosphere. Atmosphere से इजीली ऑक्सीजन ले लेते हैं, जैसे कि ह्यूमन बीइंग हो गया, और भी एनिमल्स जो दिखते हैं अगल बगल सभी, ठीक है, जो भी गाय हो गया, आपका गोट हो गया, ठीक है, बर्ड्स हो गए, सभी चीज। टेरेस्ट्रियल का मतलब क्या हुआ, जो एनिमल्स कहाँ पे रहते हैं, लैंड पे, इजीली इतना समझना है। But the animals that live in the water need to use oxygen dissolve in water. But एक क्वेश्चन यहाँ पे, जो एनिमल वाटर में रहते हैं, ठीक है, वाटर में रहने वाले एनिमल्स यहाँ पे बताए जा रहे हैं कि वो जो ऑक्सीजन यूज करेंगे, वो जो ऑक्सीजन यूज करेंगे वो होगा आपका किस फॉर्म में स्टूडेंट, डिसॉल्व फॉर्म में। ये चीज को याद रखिएगा। बात समझ में आ रही है? ऐसे एनिमल्स को बोलते हैं, अब कहीं कंफ्यूज नहीं होना है, एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म या फिर एक्वाटिक एनिमल्स, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख ही देता हूं, नहीं तो कंफ्यूजन होगा। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म में, एक्वाटिक वाले में डिजॉल्व के रूप में, मतलब वाटर में घुला हुआ ऑक्सीजन हो, डिजॉल्व आप लोग पढ़े हैं नाइन्थ में भी, डिजॉल्व किस चीज को बोलते हैं, सॉल्ट को डिजॉल्व कर दिया वाटर में, बोलते हैं ना, तो वही चीज यहाँ पे। बट हम लोग क्या है, फ्री ऑक्सीजन को इजीली यूज कर पाते हैं, फ्री ऑक्सीजन को यूज कर पाते हैं, याद रखिएगा। But we can not use free nitrogen. आप लोगों ने क्लास नाइन्थ में पढ़ा है कि नाइट्रोजन को फ्रीली नहीं यूज कर सकते हैं, वहां पे भी अलग-अलग प्रोसेस होता है, फिजिकल, केमिकल, सबके बाद होने के बाद, जब सब कुछ हो जाने के बाद तभी नाइट्रोजन यहाँ पे यूज होता है हम लोग के बॉडी में। आप लोग को याद आ रहा होगा नाइट्रोजन साइकिल के बारे में, तो अगर नहीं आ रहा होगा तो उसका भी वीडियो अपलोड किया जाएगा जब नाइन्थ क्लास का और भी बाकी चैप्टर्स हो जाएंगे तब, तो वो सभी चीज का भी आप फायदा उठा सकते हैं। फिर अगर आगे की तरफ बढ़ते हैं यहाँ पे स्टूडेंट, Activity 6.6 में चलो आ गए हम लोग यहाँ पे, ठीक है। तो 6.6 को हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्या दिया हुआ। चलो, लिखा है observe fish in aquarium. Aquarium होगा, आप कहीं देखे होंगे, किसी के घर पे भी हो सकता है। They open and close their mouths and the gill slits और the operculum which covers the gill slit. याद रखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है ऑपरकुलम के बारे में, अब बताएंगे ऑपरकुलम क्या है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, ओपनिंग और क्लोजिंग होता है माउथ का भी, साथ साथ गिल स्लिट का भी। गिल स्लिट ये फिश की बात की जा रही है, ठीक है। आप एक्वेरियम में ऑब्जर्व इसको कर सकते हैं अगर नहीं किए हैं तो। Behind their eyes also open and close. Operculum कहाँ होता है, जस्ट आई के पीछे के तरफ, कान के पास बोल सकते हैं, वहां भी अप डाउन अप डाउन दिखेगा, उसी को बोलते हैं operculum. Are the timing of the opening and closing of the mouth and the gill slits coordinate in some manner? यहां पे पूछा जा रहा है क्या टाइमिंग और ओपनिंग और क्लोजिंग का माउथ और गिल स्लिट का कोऑर्डिनेट हो रहा है क्या, मतलब एक अलग से मैनर में यहाँ पर अगर देखा जाए कुछ अलग मैनर में तो ये कोऑर्डिनेट हो रहा है कि नहीं, तो माउथ से लेगा तभी तो यहां से निकालेगा। बात समझ में आ रही है कि नहीं? तो ये चीज यहाँ पे आपको देखने के लिए भी मिलेगा। माउथ से अगर ले रहा है यहाँ पे कोई भी चीज को वाटर के फॉर्म में, जो आपका क्या बोलते हैं उसको, ऑक्सीजन है, ठीक है, water is taken by mouth here and then आप बोल सकते हैं कि इसको मूव आउट करता है थ्रू द ऑपरकुलम। अब पहले समझ लेते हैं कि ऑपरकुलम है क्या भाई, ठीक है। चलो उतना बड़ा तो फिगर मैं नहीं बनाऊंगा, सिंपल यहाँ पे फिगर देख लो, ऐसा नॉर्मल सा, ठीक है, ऐसा नॉर्मल सा बस फिगर समझ लो भाई। अच्छा बना देंगे तो फिर तो सब कोई बोलेगा कि फिश हमको भी सर खाना है, हमको भी चाहिए, इसीलिए मैं अच्छा फिगर नहीं बनाऊंगा, ठीक है। चलो फिर यहाँ पे देखते हैं, अगर ऐसा कुछ आपको स्ट्रक्चर देखने के लिए मिले तो आप ऐसा देखे होंगे, ऐसा कान के जस्ट पास, मान लो ये आंख है, ठीक है, ऐसा आंख है, तो क्या होता है आपका माउथ भी यहाँ पे अप डाउन अप डाउन करेगा। मैं एरो बना देता हूँ, और ये वाला जो पार्ट है, ये वाला याद रखिएगा, यहाँ पे ये वाला जो पार्ट है, ये वाला, ये भी करता है अप डाउन अप डाउन, ठीक है। इतना को हम लोग बस अभी पढ़ रहे हैं, तो दोनों करता है। तो यहां से वाटर जाता है, मतलब वाटर में मेनली क्या होता है, ऑक्सीजन, और यहां से फिर निकल जाता है, वही वाटर यूज किया फिर वो निकाल दिया अपना, ठीक है। तो ऑक्सीजन वहां पे यूज हो गया, पूरे बॉडी में चला गया वहां से ब्लड के साथ मिलके। तो यही चीज यहाँ उसी को बोलता है ऑपरकुलम। यहाँ पे मैं लिख देता हूं, यही होता है ऑपरकुलम। ऊपर ही लिखा हुआ, ऊपर का मतलब अपर समझ लेना है, अपर पार्ट में होता है, ठीक है। Count the number of times of the fish open and close its mouth in a minute. Minute में कितनी बार, तो ये लगभग 80 टू 100 टाइम्स, बहुत जल्दी जल्दी होता है, आप देखते होंगे, ठीक है। But as we compare this to the number of times you breathe in and out in a minute, आप अपने से कंपेयर करके बता सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा कि वन मिनट में, वन मिनट में हम लोग कितनी बार करते हैं स्टूडेंट, 12 टू 20 times we breathe in and out both, दोनों को मिला के मैं बता रहा हूं, ठीक है, ब्रेथ इन और आउट मतलब दोनों चीज यहाँ पे टू, ट्वेल्व टू ट्वेंटी टाइम्स, याद रहेगा इतना। चलो फिर आगे बढ़ते हैं, याद तो रहना चाहिए। अगर आगे यहाँ पे बढ़ के आए यहाँ पे तो देखने के लिए आपको मिलेगा कि since the amount of, amount of, एक मिनट रुक जाओ, हाँ, amount of dissolved oxygen is fairly low compared to the amount of oxygen in the air. अगर एयर के कंपेयर में अगर यहाँ पे देखा जाए ऑक्सीजन किस चीज का, जो वाटर में डिजॉल्व है उसका ऑक्सीजन का यहाँ पे बात किया जा रहा है, तो आपको पता है कि यहाँ पे कमी आएगा, जो डिजॉल्व फॉर्म में है ऑक्सीजन उस चीज का बात यहाँ पे किया जा रहा है, ठीक है। इसी के कारण जो फिशेज होती हैं, आपको लगता है ऐसा कि वो थोड़ा मतलब उनको अनकंफर्टेबल लग रहा है, जल्दी जल्दी एकदम माउथ ओपन करना ये करना। हम लोगों के पास तो बहुत है, आराम से सांस लेते हैं एकदम और आराम से सांस छोड़ते भी हैं। किसी का कर्जा तो नहीं ना लिए हैं कि ले लिए फिर वो मांगेगा अभी, बट फिश में क्या है, वहां लगता है कि वो कर्जा ही लिया हुआ है, लोग जल्दी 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 एकदम लगेगा करने ऐसे, है कि नहीं। तो वो चीज यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा, तो फेयरली लो होता है यहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज आप लोगों ने यहाँ पे देख लिया। एक मिनट थोड़ा माइक को सेट कर लें, हाँ चलो हो गया। The rate of breathing in aquatic organism is much faster than that seen in the terrestrial organism. Rate of breathing जो होगा एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म में वो बहुत ही फास्ट होगा, आप सभी को पता है फास्ट होगा। बात समझ में आ रही है कि नहीं? अगर आप यहाँ पे बात करते हैं कि fishes take in water through their mouth and force it past gills where the dissolved oxygen is taken up by the blood. क्या होता है, फिश यहाँ पे वाटर को ली माउथ के थ्रू, फोर्स की कहां तक, गिल, गिल स्लिट तक, ठीक है, वहां से डिजॉल्व ऑक्सीजन क्या होता है ब्लड के द्वारा पूरे बॉडी तक पहुंचाया जाता है सर्कुलेटरी सिस्टम के द्वारा, ठीक है। तो ये चीज हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया। और आप सभी को एक चीज यहाँ पे और बता दूं, आप सबको तो ऐसे पता होगा, मैं भूल गया था कि 21% होता है ऑक्सीजन का एटमॉस्फेयर में, और लगभग 5 या 5 से 10% आप बोल सकते हैं जो कि आपको देखने के लिए मिलेगा कहाँ पे, जो एक्वाटिक एनिमल यूज करते हैं वाटर में, वहां पे होते हैं, ठीक है, बहुत कम मात्रा में होता है, तो बहुत ज्यादा ही कम वो फेयरली लो होता है। फिर अगर आगे चर्चा करें, यहाँ पे लिखा हुआ है terrestrial organism use the oxygen in the atmosphere for respiration. जो टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म होते हैं ऑक्सीजन को यूज करते हैं एटमॉस्फेयर RESPIRATION के लिए, सभी को पता है। This oxygen is absorb by different organs in different animal. ये ऑक्सीजन एब्जॉर्ब होता है अलग-अलग ऑर्गन में, अलग-अलग एनिमल्स पे डिपेंड करता है, ये भी हम लोगों ने देख लिया।
All these organs have a structure that increase the surface area which is in contact with the oxygen rich atmosphere. यहाँ पे लिखा हुआ एक बड़ा सा पॉइंट कि जितने भी हम लोग ऑर्गन्स यहाँ पे हम लोगों ने हम मतलब अभी पढ़ा कि ऑर्गन्स से क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन होता है डिफरेंट डिफरेंट एनिमल में, ठीक है, वो ऑक्सीजन को यहाँ पे एब्जॉर्ब करता है। All these organs have a structure that increases the surface. सभी के पास ऐसा एक स्ट्रक्चर है ऑर्गन में जो इंक्रीज करता है सरफेस एरिया को। क्यों भाई? ताकि वो इजीली वे से एब्जॉर्ब कर पाए मोस्ट ऑफ द ऑक्सीजन को। कोई नहीं चाहेगा कि डिफिशियंट ऑफ ऑक्सीजन में जिंदा रहे, कोई चाहेगा कम ऑक्सीजन हो तब तो फिर वहां पे क्या होगा, आप लोग पढ़े हैं ऊपर पायरुविक फिर वहां पे लैक्टिक एसिड में चेंज होने लगेगा। आपको दिखा दे एक बार, आप देख सकते हैं यहाँ पे फिगर में भी जो हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ा, कहाँ गया, ये रहा पायरुवेट, फिर चेंज हो जाएगा लैक्टिक एसिड में with the lack of oxygen. इतना हो गया क्लियर, सबको समझ में आ गया, लैक ऑफ ऑक्सीजन हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया। चलो अब फिर अगर चर्चा करें हम लोग यहाँ पे, फिर क्या लिखा है, since the oxygen of, uh, since the exchange of oxygen and carbon dioxide has to take place across the surface, across this surface, उसी सरफेस के थ्रू होगा। This surface is very fine and delicate. ये जो सरफेस होते हैं जहां पे एक्सचेंजिंग होता है, जैसे हम लोग के लंग्स के अल्वियोली में, तो बहुत ही डेलिकेट मेम्ब्रेन टाइप के, बहुत ही फाइन टाइप के स्ट्रक्चर पाए जाएंगे, ठीक है। In order to protect this surface. अब देखो भाई, वो तो इतना मुलायम, इतना कोमल सा स्ट्रक्चर है, वहीं पे सब कुछ हो रहा है कार्यक्रम। अब कोई कार्यक्रम को क्यों ना बचाए, तो कार्यक्रम को बचाने के लिए, उस चीज को बचाने के लिए उस फाइन डेलिकेट सरफेस को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना सबसे जरूरी काम है। It is usually placed within the body, ये तो बॉडी में ही होगा, लंग्स तो बाहर होता नहीं है भाई। ये हम लोग अपना चर्चा कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि मैं इस चैप्टर में, लाइफ प्रोसेस जो चैप्टर है, लगभग चीज हम ही लोग से रिलेटेड यहाँ पे है, बताया सब चीज के बारे में है, ठीक है। मेनली हम लोग फिर प्लांट में आता है थोड़ा बहुत, और थोड़ा बहुत यहाँ फीस वगैरह का भी हम लोग चर्चा कर लिए हैं। डाइजेशन में आप लोग देखें कि पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम, एलिमेंट्री कनाल जो हम लोग पढ़े, सब हम ही लोग का पार्ट पढ़े, यहाँ भी हम ही लोग का पढ़ेंगे, आगे भी पढ़ेंगे हम ही लोग का, एक्सक्रीशन भी पढ़ेंगे हम ही लोग का, इसीलिए मैं यहाँ पे हम ही लोग के बारे में यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे ध्यान से, within the body so there have to be a passage that will take air to this area. तो एक पैसेज भी होना चाहिए, एक चैनल भी होना चाहिए कि नहीं। देखो सभी पॉइंट को यहाँ पे बता रहा है NCERT, समझना आपको है, समझाना मेरा काम है, मैं समझा रहा हूं, बट समझो यहाँ पे ध्यान से।
कि यहाँ पे एक पैसेज भी बन रहा है, जैसे पैसेज वहां पे एलिमेंट्री कैनाल में बना था, इसोफेगस के थ्रू जा रहा था, तो यहाँ भी भाई ट्रैकिया नोज के थ्रू होते हुए जाएगा कि नहीं, वोकल कॉर्ड्स के थ्रू होते हुए ट्रैकिया जो पाइप है, फिर आगे ब्रोंक्योल्स से बढ़ जाएगा आगे चल के दोनों तरफ लंग्स में। ये पैसेज चैम्बर को दर्शा रहा है यहाँ पे। In addition there is a mechanism for moving the air in and out of this air where the oxygen absorb. तो बोला जा रहा है यहाँ पे कि यहाँ पे एक मैकेनिज्म होना चाहिए, जैसा कि वहां भी हम लोग पढ़े थे मैकेनिज्म, न्यूट्रिशन में पढ़े थे कि नहीं, कि पहले इंजेशन हुआ, फिर हम लोग और भी प्रोसेस पढ़ते रहे, पढ़े थे कि नहीं, डाइजेशन हुआ, एब्जॉर्प्शन हुआ, एसिमिलेशन हुआ और एक्सक्रेशन या फिर इजेशन हुआ। पांच प्रोसेस पढ़े थे, वैसा ही यहाँ भी मैकेनिज्म पढ़ना पड़ेगा एकदम, समझ लो भाई। चलो इसको भी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, ये पूरा जो मैकेनिज्म हम लोग जो देख रहे हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं यहाँ पे इन फिगर जो ये दिया हुआ है NCERT में, ये Fig 6.9, इसका तो चर्चा करेंगे ही, पहले हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे साइड में दिया हुआ इसको पहले पढ़ लेते हैं, ठीक है, इसको देख लेते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है भाई साहब, More to know. चलो यहाँ पे आ जाओ जल्दी से दौड़ के आ गए। तो More to know में देखो, यूजिंग टोबैको डायरेक्टली और any product of tobacco in the form of cigar, cigarette, beedi, hookah, gutkha etcetera, इन सभी फॉर्म में अगर कोई लेता है या फिर डायरेक्टली टोबैको को लेता है, ये सब टोबैको का इनडायरेक्ट फॉर्म हो गया, ठीक है। तो यहां तक बता दिया, इज हार्मफुल, वो होता है डेंजरस, तो भाई डेंजरस को कर दो पहले रेड ऐसा, ताकि सबको दिख जाए, ठीक है, क्योंकि डेंजरस चीज जल्दी दिखता नहीं है। Use of tobacco most commonly affect the tongue, lungs, heart and liver, mainly ये सभी चीज होगा, ठीक है, ये सभी पार्ट्स को मेनली करता है, क्योंकि हम लोग टंग्स के थ्रू हम लोग मुंह में रखते हैं बहुत देर तक, आपको पता होगा। हम लोग बोलने का मतलब ये मत समझ लेना कि हम ही रखते हैं भाई, ऐसा कुछ नहीं है, मतलब हम बता रहे हैं मनुष्य की बात, ठीक है, कि वो टंग से क्या करते हैं पता नहीं, अब कैसे क्या मैकेनिज्म उनके अंदर चलता है कि गुटखा को दिन भर लिए रह जाते हैं और कहीं भी थूक देते हैं, ऐसा भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है smokeless tobacco is also a major risk factor for heart attack. याद रखिएगा कि ऐसा नहीं है कि सिगरेट जो पी रहा है तो दूर से कोई देख के बोलता है कि बहुत सिगरेट पी रहा है, धुआं धुआं कर दिया है, तो धुआं धुआं कर दिया तो पहले आप देख लीजिए, तो आप भी तो एकदम सुरती पे रगड़े हुए हैं, है कि नहीं। तो वहां पे क्या होता है, आपका क्या है, स्मोकलेस टोबैको है, वो भी टोबैको है। अब समझो कि वो ज्यादा रिस्क बन जाता है आपके हार्ट अटैक को, जिसको कार्डियक अरेस्ट भी बोलते हैं स्टूडेंट, याद रखिएगा।
क्या बोलते हैं? कार्डियक अरेस्ट। हम बताएंगे आगे कि क्या क्या ऐसा बीमारी होता है। स्ट्रोक बोलते हैं ब्रेन से रिलेटेड बीमारी को, जहां पे इनसफिशिएंट ऑक्सीजन पहुंच पाता है ब्रेन में, उसी को बोलते हैं क्या? स्ट्रोक। सडन, ये सभी चीज सडन होगा। पल्मोनरी डिजीज हो सकता है, ये लॉन्ग टर्म हो सकता है, मतलब कुछ दिन से ऐसा अटैक करते करते एक बार अटैक सडन होता है, ठीक है। And several forms of cancer भी हो सकता है। तो ये सब चीज से रहे सावधान। कैंसर के रूप में क्या बोल सकते हैं भाई? मेनली ओरल कैंसर हम लोग बोलते हैं, ओरल कैंसर, ये चीज को याद रखिएगा, ठीक है। इसमें क्या होता है हम बताएंगे आगे, और भी कुछ पॉइंट लिखा है। There is a high incidence of oral cancer in India due to chewing tobacco. देखो टोबैको को चबाने से in the form of gutkha, वहीं गुटखा का बात आ गया भाई, पूरा एकदम प्रचार है, ठीक है। Stay healthy, just say no to tobacco and its product. यहाँ पे बोला जा रहा है कि हेल्दी रहिए और टोबैको को बाय बाय टाटा छुट्टी कर दीजिए और उसके प्रोडक्ट्स को भी। ये चीज कोई स्टूडेंट नहीं करते होंगे, ना कोई जल्दी टीचर करते हैं, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पे अच्छा बात है, बट आप लोग स्टूडेंट या जो भी टीचर्स इस वीडियो को देख रहे हैं, वो आप लोग अपने अगल बगल रिलेटिव्स में या जो भी हो सजेस्ट कर सकते हैं कि stay healthy, just say no to tobacco and its product. तो ये हम लोगों ने पढ़ लिया यहाँ पे पूरा, ये NCERT के द्वारा दिया गया More to know. चलो भाई बहुत ज्यादा चीज जानकारी दे दी NCERT. तो ओरल कैंसर की चर्चा हम कर रहे थे। इसमें क्या होता है भाई, जो बकल कैविटी होता है हम लोगों का, ठीक है, बकल कैविटी, हम यहाँ पे स्मॉल से स्ट्रक्चर बनाएंगे, ठीक है। इसमें बकल कैविटी, ये तीत मान लो ऐसे ऐसे करके नीचे की तरफ से भी है। आपको ये मत समझना कि ये सर कौन सा तीत बना रहे हैं भाई, मैं ऐसा ही एग्जाम्पल एक दे रहे हैं, ठीक है। ये हो गया अपर जॉ और ये हो गया लोअर जॉ। सबको पता है कि अपर वाला फिक्स है कि लोअर वाला, जल्दी बताओ। तो अपर वाला फिक्स होता है। बहुत कोई पकड़ के देख रहा होगा, देखे तो पकड़ के अपर वाला फिक्स है कि लोअर वाला, बहुत कोई ऐसे ऊपर नीचे करता होगा। चलो हाँ सर नीचे वाला हिल रहा है, ऊपर वाला तो नहीं हिल रहा, बहुत ट्राई किए हैं, तो वो हिलेगा नहीं क्योंकि वो फिक्स है। लोअर जॉ मूवेबल है, है कि नहीं। तो यहाँ पे क्या होता है, आपका ये भी लॉक हो जाएगा। गुटखा बहुत चबाइए, चबाते चबाते ये भी लॉक हो जाता है एक। और ये इसका जो साइज जो है यहाँ पे जितना खुल रहा है, ओपनिंग जितना बता रहा है, वो बात मान लो यहाँ पे खुल एक हम बता रहे हैं ऐसे ही फाइव सेंटीमीटर, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका बाद में चल के वो डेढ़ या दो सेंटीमीटर। बहुत परेशानी होगी, फिर उसके बाद ना खाना जाएगा ना कुछ, और उसके बाद जॉ लॉक हो जाएगा, ठीक है। ये सभी चीज होता है, डिजीज में आ जाता है। तो ये हम लोगों ने पढ़ लिया।
अब पढ़ना यहाँ से है हम लोग को ये सभी चीज, बट हम यहाँ पे देख रहे हैं कि टाइम तो काफी ज्यादा हो गया है, स्टूडेंट तो 20 मिनट का भी वीडियो नहीं देख पा रहे हैं, तो ये तो बहुत बड़ा वीडियो बन जा रहा है। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पे आज हम समझा देते हैं इसको, ह्यूमन रिस्पिरेटरी सिस्टम को। ये जो आदमी मेरे सामने यहाँ पे बता रहा है खड़ा होकर, देखो आधा अधूरा कंकाल के जैसा, ठीक है। इसको हम चलते हैं आज फिनिश कर देते हैं, इसमें क्या क्या है। उसके बाद हम लोग कल पढ़ेंगे पूरा पोर्शन कि कल और हम लोग को क्या क्या पढ़ना है, ऊपर से वहीं से पढ़ाएंगे फिर जो हम लोग का छूटा हुआ है। बट आज हम इसको पूरा डील कर देते हैं, यानी कि कल वाला वीडियो को पढ़ने के लिए ये वाला वीडियो बहुत ही आवश्यक है, बहुत ही जरूरी है, याद रखिएगा इस चीज को, ठीक है। तो फिर हम लोग बढ़े यहां से आगे स्टूडेंट। चलिए देखने के लिए मिलेगा यहाँ पे आपको नेजाल पैसेज, ठीक है। और यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा दो छेद, जिसको बोलते हैं नॉस्ट्रिल्स। क्या बोलते हैं स्टूडेंट? नॉस्ट्रिल्स। और इस दो होल्स के बीच में एक ऐसा पैसेज भी होता है जिसको बोलते हैं सेप्टम। हम ये बताएंगे और भी खुल के, टेंशन नहीं लेना। बात समझ में आ रही है? नेजाल पैसेज के थ्रू एयर आया, फिर यहां से देखो ऐसे ऐसे आके ऐसे ऐसे करके अंदर चला गया, फिर ऐसे हो गया, फिर एक्सचेंजिंग हुआ, फिर इसी पैसेज के थ्रू बाहर भी निकल गया, ठीक है, इतना तो मान लिए चलो। बट हम लोग को समझना और भी चीज, ये हो गया माउथ कैविटी या फिर बकल कैविटी। ये नीचे जो आपको और भी पार्ट्स यहाँ पे दिख रहे हैं अलग अलग थे, ये हो गया सैलिवरी ग्लैंड, जिसका चर्चा हम लोग पीछे कर चुके हैं न्यूट्रिशन वाला पार्ट में। ये हो गया फेरिंग्स, आपको देखने के लिए यहाँ पे मिल रहा है। एक मिनट सर, बहुत बच्चे बोलेंगे सर तो पूरा गाज के एकदम मतलब तूफान ला दिए हैं। अच्छा तो हम इसको हटा देते हैं, ठीक है, ताकि कोई बच्चा बोले नहीं। तो यहाँ देखो फेरिंग्स, फेरिंग्स हो गया यहाँ पे, लैरिंग्स हो गया उसके नीचे, जिसको बोलते हैं वोकल कॉर्ड। क्या बोलते हैं भाई? वोकल कॉर्ड या फिर वॉइस बॉक्स, वॉइस बॉक्स या फिर एडम्स एप्पल, बहुत सारा चीज है। वो वाला एप्पल अब मत समझ लेना कि यहाँ पे एप्पल है क्या, फूला हुआ है थोड़ा सा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया लैरिंग्स के बारे में, वॉइस बॉक्स। इपीग्लॉटिस आपको यहाँ पे छोटा सा देखने के लिए मिल रहा होगा, मैं थोड़ा सा यहाँ पे ड्रॉ करना चाहूंगा। ये देखो इपीग्लॉटिस, ये वाला हिस्सा, ये है आपका इपीग्लॉटिस। चलो यहाँ पे हम कर देते हैं ऐसे इपीग्लॉटिस। समझ में आ गया इतना, समझ ले, ठीक है। अब फिर चलते हैं आगे। उसके नीचे देखने के लिए स्टूडेंट यहाँ पे ट्रैकिया, जिसको बोलते हैं विंड पाइप। आज हम सिर्फ चर्चा कर रहे हैं कि क्या क्या इसका यहाँ पे आपको अलग अलग सा पार्ट्स को बताया था। फिर नेक्स्ट क्लास में जब पढ़ेंगे तो सभी पार्ट्स का हम लोग पढ़ेंगे क्या क्या फंक्शन भी है।
ठीक है। हाँ, अब यहाँ पे आओ भाई, यहाँ आ जाता है रिंग्स ऑफ कार्टिलेज। क्या आ जाता है? Rings of cartilage. कार्टिलेज क्या है? बोन का ही बोल सकते हैं, एक लचीला सा पार्ट बोल सकते हैं, नरम सा। ये कार्टिलेज यहाँ पे रिंग्स के फॉर्म में क्यों है, इसका भी चर्चा हम लोग को करना है। सभी चीज जो भी यहाँ पे दिया है, नजाल पैसेज हो, फेरिंग्स हो, लैरिंग्स हो, विंड पाइप हो, एपिग्लॉटिस हो, कार्टिलेज हो, लंग्स हो, रिब्स हो, ब्रोंकाई हो, ब्रोंकियोल्स हो, एल्वियोली सैक हो, या फिर जो भी हम लोग पढ़ रहे हैं, डायफ्राम का चर्चा NCERT ने नहीं किया है, बट मैं वो भी बताऊंगा। क्यों? क्योंकि फिगर में दिया है, बहुत बच्चे ऐसे ही चीज से परेशान होते हैं और आपको यूट्यूब में बहुत सारा वीडियो मिलेगा ऐसा कि जहां पे सिर्फ NCERT को बता दिया जा रहा है पढ़ के लाइन बाय लाइन। ठीक है, मतलब बहुत अच्छा बात है, चलो हम भी देखे हुए हैं बहुत सारा वीडियो, अच्छा लगा कि जिसने पढ़ाता है, कोई भी टीचर अच्छा पढ़ाता है, बट मैं यहाँ पे जो बताऊंगा आपको सभी चीज को एक्सप्लेन करके, सभी फिगर्स को, एक्टिविटी को, हर एक चीज को। इसीलिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जो भी आ, मेरे वीडियो देखते हैं वो स्टूडेंट तो ठीक है देखते हैं, इसको शेयर भी कीजिए ताकि आगे भी ये ऐसा वीडियो दूसरे भी स्टूडेंट को या फिर दूसरे जो भी पढ़ने वाले हैं उनको बेनिफिट हो सके। ठीक है, फिर आगे देखेंगे स्टूडेंट रिंग्स ऑफ कार्टिलेज भी देख लिए। अब यहाँ पे देखेंगे यहाँ से दो पार्ट में बट गया, जिसको बोलते हैं ब्रोंकी। इसके अंदर फिर आगे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा यहाँ पे पेड़ के जैसा कुछ स्ट्रक्चर आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। यहाँ से आया ऐसे, यहाँ से बटा, फिर ऐसे ऐसे लग रहा है कि अलग अलग पेड़ का पौधा ही टाइप का, सेम वही समझ लो ना, ऐसे रूट के टाइप का। देखो ऐसा हो गया, इससे निकला, इससे निकला, इससे निकला, इससे निकला, ऐसे ऐसे कुछ करके है, दिख रहा है, समझ में आ रहा है? तो ये हो गया, इसको बोलते हैं ब्रोंकियोल्स। और जो लास्ट जो हिस्सा बच गया ये वाला, इसको बोलते क्या स्टूडेंट? अल्वियोलर सैक, जो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है ये वाला हिस्सा। इसमें होता है अल्वियोलाई। देखो यहाँ भी बना हुआ है ऐसे करके, दिख रहा है कि नहीं? लग रहा है बहुत सारा गोल गोल इसके ऊपर है, तो जो दिख रहा है वहीं सही आपको दिख रहा है एकदम, आपका आंख एकदम तेज है तब जो दिख गया। ठीक है, ये हो गया। इधर का जो ये पाइप बना हुआ है, ऐसा नहीं समझना है कि खाली है यहाँ पे, ये भी ऐसा ही कुछ स्ट्रक्चर इधर भी बनाएगा ऐसे ऐसे करके, गोल गोल अंडा। ठीक है, यहाँ पे आप लोग बना दीजिएगा अपना। तो ये हो गया अल्वियोली, अल्वियोलर सैक होता है इसके अंदर। ठीक है, ये सभी चीज हम लोगों को जहां पे गैसियस का एक्सचेंज होता है। अब हम लोग देखें यहाँ पे रिब्स, अब टोटल नंबर ऑफ रिब्स कितने होते हैं ये स्टूडेंट ही बताएंगे मेरे कमेंट करके। ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पे लिखते हैं, how many ribs are present in human. ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में जल्दी करके लिख दो। कहाँ पे लिखना है? सीबी मतलब कमेंट बॉक्स में। चलो भाई फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और फिर आगे जब बढ़े, यहाँ होता है नीचे ऐसा डायफ्राम, जो डायफ्राम कभी अपने ऐसे पोजीशन पे आता है और कभी क्या होता है थोड़ा सा ऊपर जाता है, थोड़ा सा, इसको हम यहाँ पे कर दिए थोड़ा सा गलती, थोड़ा सा ऊपर जाएगा या फिर क्या होगा थोड़ा सा हल्का अपने फिर से वहीं वाले पोजीशन पे आ जाएगा। डायफ्राम का भी चर्चा करेंगे। लंग्स तो जिसके बारे में पढ़ना है उसी लंग्स में तो अल्वियोली, ब्रोंकाई या फिर जो भी ब्रोंकियोल्स, अल्वियोलर सैक सभी चीज है। हाँ, अब आया मेन पॉइंट कि लंग्स हम लोग पढ़े थे, एक बहुत ही कोमल सा स्ट्रक्चर भगवान के द्वारा एक बनाया गया है कि इसको क्या बोलते हैं, इसके ऊपर वाले हिस्सा को बोलते हैं, ऊपर नहीं अंदर से जो एक लेयर जो यहाँ पे बना हुआ है, मान लो कि ये लंग्स, लंग्स के बारे में भी चर्चा हम कर, करेंगे और भी ज्यादा। ये ट्रायंगुलर शेप में कुछ ऐसा होता है, दोनों तरफ होता है, याद रखिएगा, ठीक है। इसके थोड़ा सा पतला सा लेयर इस पे होता है, उसी को बोलते हैं प्लूरा या फिर प्लूरल मेम्ब्रेन बोलेंगे, पीएम। प्लाज्मा मेम्ब्रेन मत याद कर लेना, सेल मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है, प्लूरा मेम्ब्रेन, प्लूरल बोलेंगे यहाँ पे, ठीक है। ये हो गया। अब लंग्स को बचाने के लिए, प्रोटेक्शन के लिए ही भगवान ने ये सभी बना दिया। देखो ये, और इसी को अगर लंग्स को यहाँ निकाल दिया जाए, सिर्फ अगर ये आपका रिब केज यहाँ पे बन जाता है पूरा जो भी, ठीक है, रिब केज का नंबर हम नहीं बताएंगे क्योंकि आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ये सबको पता होगा। तो इसका स्ट्रक्चर अब आ जाएगा किसको क्या बोलेंगे, थोरासिक कैविटी। इसको क्या बोलेंगे स्टूडेंट, थोरासिक कैविटी। किसको, जब लंग्स को निकाल लिए, अब ऐसा ना किसी का जबरदस्ती निकाल के हम बोलने लगे कि थोरासिक कैविटी, बस ऐसे ही बता रहे हैं, ठीक है। तो आज हम लोग कर लिए फिनिश, सभी चीज को, सभी पार्ट्स को समझ लिए, यहाँ पे टोटल चीज को ए टू जेड कंप्लीट कर लिए। अब हम लोग कल से पढ़ेंगे यहाँ से स्टूडेंट ये वाला पार्ट, और फिर कवर करेंगे आगे। बात समझ में आ रही है? ये सभी चीज आप लोग यहाँ पे ध्यान से देखेंगे। सभी स्टूडेंट को आई होप समझ में आ गया होगा, ठीक है स्टूडेंट। आप सभी को थैंक यू। वीडियो को आप लोग क्या कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में भी बताइए कि आप किस किस चीज़ का आंसर जानते हैं या आपको कोई चीज़ पूछना हो उसका भी आप कमेंट कर सकते हैं क्वेश्चन के रूप में, ठीक है, या डिस्कशन करना हो उसके बारे में भी आप बोल सकते हैं, या फिर कोई टॉपिक्स जानना हो इसके अलावा कोई भी टॉपिक उसका भी कमेंट कर सकते हो, उस पर भी मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा। तो क्लास नाइन्थ और टेंथ वाले स्टूडेंट जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ताकि उनको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे, वो अपडेटेड रहे, क्योंकि इस चैनल पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के वीडियो को अपलोड किया जाएगा। ये मेरा न्यू चैनल है, अभी वन मंथ हुआ, इसीलिए आपको कम वीडियो देखने के लिए मिल रहा है। आप एक साल अगर इस चैनल पर रह जाएं तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि कितना बेनिफिट होने वाला है फ्यूचर में आपको चल के। तो स्टूडेंट यहीं पे आज का टॉपिक समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट जो कि होगा six part of life process in the next video. So my dear student, thank you.